आप ये सोचकर मेरे पास आए हैं कि मैं आपको एक नया धर्म दूँगा नहीं मैं आपको ऐसा आराम नहीं देने वाला ताकि आप चैन से सो सकें नहीं मैं चाहता हूँ कि आप बेचैन रहें तो ये मेरी प्रतिबधता और करतव्य है कि लोगों को वो दिखाऊं जो मैं देखता हूँ सद्गुरू आपने कई ऐसे महान गुरूं की कथा बताई है जो अपने शिश्यों को कन्फ्यूज कर देते थे क्या गुरू हमेशा सच बोलते हैं या अगर शिश्य के लिए जरूरी हो तुवी सच बोलने से बच्चते हैं पंजाब से जस्मीत क्या नाम है? जस्मीत ओ अच्छा मुझे लगता है मैं इसका जवाब दे चुका हूँ आप सब पक्का करना चाहते हैं मेरे दादेजी के एक भाई थे जो कुछ साल पहले गुजर गए 101 के उम्र में वो एक बहुत मजाकिया और मिलन सार व्यक्ती थे तो उन्होंने एक बेटा गोद लिया था जिसकी शिक्षा में कोई दिल्चस्पी नहीं थी मेरी भी नहीं थी पर मैं हमेशा अगली क्लास में पहुँच जाता था मैं पीछे नहीं रहना चाहता था पर वो स्कूल में पढ़ नहीं रहा था तो जब हम छुट्यों में उनके घर गए तब दादा जी ने मुझसे पूछा आप किस क्लास में हैं? मैंने कहा चटी में वो बोले जूट पिछले साल तुमने पांचवी कहा था अब चटी कह रहे हो हमारे बेटे को देखो वो पांचवी क्लास में ही है वो सक्चा है ये ऐसा ही प्रश्न है मैंने कहा सूरज उग गया शाम में पूछा जाए तो मैं कहूँगा सूर्यास्त अरे ये जूट है मैं क्या कर सकता हूँ? हलो? आपने एक सिक्का उपर उच्छाला मैंने कहा हेड्स है आपने फिर उच्छाला मैंने कहा टेल्स जूट मत बोलो पर मान लीजिये, एक कई पहलू वाला पासा हो मैं बोलूँगा, एक, चार, दो, तीन, छे, ये जूट है? मैं आपका क्या कर सकता हूँ? आप समतल धर्ती पर जाएं दुर्भागे से धर्ती गोल है और घूम रही है हमेशा एक अलग पहलू दिखता है इसलिए, जीवन के दो आयाम है एक आयाम है, जो कभी नहीं बदलता जीवन के कुछ आयाम कभी नहीं बदलते जीवन के कुछ दूसरे आयाम हमेशा बदलते रहते हैं यही चीज हमारी उर्जा में, या हम में, या दुनिया में या हमारे लिए पुरुष प्रकृति और स्त्री प्रकृति, पिंगला और इडा या सूरे और चंद्रमा है सूरे हमेशा गोल होता है, रोजाना गोल, बिलकुल गोल क्या आपने चौकोर सूरज देखा है? कलिफोर्निय में शायद देखा हो, जब आप कुछ लेते हैं एक दिन सूरज चौकोर था पर चांद को देखिए रोजाना अलग आकार होता है अलो, एक दो दिन गायब भी हो जाता है हर दिन अलग आकार तो इसलिए पुरुष महिलाओं को देख कर हैरान होते हैं क्योंकि रोजाना अलग आकार पुरुष सूरज की तरह है उन्हें रोजाना सब वैसा ही चाहिए जैसे किसी ने कहा था शायद किसी अमेरिकी लेखक ने कहा था वो बोले पुरुषों और महिलाओं में फर्क ये है शादी में महिलाओं हमेशा पुरुषों से बदलने के उमीद करती है और वो निराश होती हैं कि बदलाव नहीं हुआ वो वही चीज़ें कर रहा है पुरुष उमीद करते हैं कि महिलाओं वैसी ही रहें उन्हें 60 के उम्र में भी 18 जैसे ही होना चाहिए देखे, एक है चंदरमा, दूसरा सूरज चंदरमा हर रोज बिलकुल अलग होता है, अनोखा तो अगर मैं कहूं चंदरमा गोल है, तो क्या ये जूट है? या अगर मैं कहूँ चंद्रमा आज पतला है, तो क्या ये जूट है? नहीं, ऐसा ही है पर आपको सब पक्का करना है आप ये सोचकर मेरे पास आए हैं कि मैं आपको एक नया धर्म दूँगा नहीं मैं आपको ऐसा आराम नहीं देने वाला ताकि आप चैन से सो सकें नहीं, मैं चाहता हूँ कि आप बेचैन रहें हलो? मैं चाहता हूँ कि आप बेचैन रहें क्योंकि अगर अग्यानता आपकी नीन नहीं उडाती तो ये एक तबाही है आप अग्यानी होकर भी अच्छे से सोएं तो ये tragedy है, लोग सोचते हैं अज्ञान आनंद है, नहीं अज्ञानता tragedy है, आपको क्या लगता है, हलो, अज्ञान सबसे भुरी tragedy है, जिसे मनुष्य हमेशा से जھیलते आए हैं और जھیल रहे हैं, हाया ना, पर कहते हैं अज्ञान आनंद है, उनके लिए शुब कामना है, ऐसा ह हुआ, अमेरिकन एरलाइन्स में, एक आदमी, first class में बैठा था, और उसे ये देखकर आश्चर हुआ, एक तोता उसके पास की seat पर, seat belt पहने हुए, ऐसे बैठा था, और फिर, जहाज के उड़ने से पहले, तोता बोला, मुझे स्कॉच विस्की चाहिए, होस्टस बोली, नहीं, उड़ान भरने से पहले हम कुछ नहीं दे सकते, फिर, तोते ने उसे गाली दी, हर तरह की गालियां उसने दी, आप लोस अंजलिस के हैं, आपको बताना ज़रूरी नहीं है, उसने हर तरह की गालियां दी, और होस्टस चक्रा गई, उसे समझ नहीं आया, उसने गालियां सुनाई, फिर उडान भरने के बाद, तोता फिर बोला, मुझे स्कॉट चाहिए, तो दूर, टिंग टिंग की आवाज आ रही थी, बोतलों और ग्लास की, और तोता चिलाया, मूर्ख लोग क्या कर रहे हो, इतनी देरी, उस व्यक्ती ने कोक मंगाई, और उसने रुक कर तोते की शक्ती के बारे में सोचा, कि ये चिलाता है, लोगों को डाराता है, सब पर रौब ज़ाडता है, वो तोते से बहुत प्रभावित हो गया, फिर तोते ने फिर से विस्की मंगाई और चिलाया, क्योंकि देर हो रही थी, और उसने एक कोक मंगाई, अब उसमें सोचा, मैं यहाँ एक कायर की तरह बैठा हूँ, तो वो भी चिलाया, ये चीज चलती रही, तोता चीजें मंगा कर चिलाता रहा और वो व्यक्ती भी खाना मंगा कर चिलाता रहा, फिर जहाज पर एक मीटिंग बुलाई गई, उन्होंने पाइलिट से सलाह की, वो आए, दर्वाजा खोला, और दोनों को उठा कर उस जहाज से बाहर फैंक दिया, दोनों नीचे गिर रहे थे, तब तोता बुला, बहुत हिम्मत की बात है, आपके तो पंक भी नहीं है, यह ऐसा ही है, अज्ञान आनंद नहीं है, क्योंकि जीवन एक प्रक्रिया है, सबसे गतिशील प्रक्रिया, पर आप जम जाना चाहते हैं, हलो, आप जम जाना चाहते हैं, सब कुछ पक्का हो, क्योंकि आप अनिश्चित्ता से परिशान हैं, हैना, हलो, जीवन सुरक्षित होना यानि एक ही स्थिती में जम जाना सब कुछ एक सा नई, जीवन बदलता है, क्या करें? यह बदलता ही रहता है, जीवन गतिशील है तो यह मेरी प्रतिबद्धता और करतव्य है यह मेरा मिशन है, कि मैं लोगों को वो दिखाऊं, जो मैं देख सकता हूँ आज चांद बहुत पतला है, क्या मैं यह कहूँ, चांद गोल है? हाँ, यह कहीं गोल भी है, मुझे पता है दूसरी तरफ से देखने पर चांद गोल दिखेगा पर हमारे अनुभव में यह आज पतला है नहीं चांद गोल है यह ऐसा नहीं है एक स्तर पर यह गोल है, यह सच है, यह गोल है, हमेशा गोल पर हमारे अनुभव में यह बदलता रहता है तो जीवन के कई पहलू है अगर आपको लगता है कि सब कुछ काला सफेद या सही गलत हो तो आपको कम्यूनिस्ट पार्टी से जुड़ जाना चाहिए क्या उपयोगी है और क्या नहीं यह सप्पता है हर चीज उपयोगी है हलो कैसा नहीं है आपको लग सकता है कि कोई चीज उपयोगी नहीं है पर उसका अपना उपयोग है, आया ना क्या एक छोटी छड़ी, उपयोगी है आपके लिए नहीं होगी, पर किसी दूसरे के लिए है एक टिड़ा, क्या वो बेकार है, हलो नहीं, वो उपयोगी है, उसका अपना एक पूरा जीवन है तो आप सब कुछ पूरी तरह से तै कर रहे हैं अपनी विचारधारा, या अपनी भावनाओं, या अपनी फिलोसफी, या अपने धर्म के हिसाब से आपके लिए सब तै है, या तो ऐसा, या तो वैसा अच्छा बुरा मैं ये देखता रहता हूँ, यहां तक की समाचार चैनलों में समाचार चैनल, अमेरिका के राष्ट्री समाचार चैनल एंकर वाकई बोलते हैं, अच्छे लोग और बुरे लोग, मुझे यकीन नहीं होता था आप सबसे बुरे व्यक्ती से मिलिये, जिसे आप सबसे बुरा समझते हैं, वो भी सोचता है कि वो अच्छा है, हलो, हाया ना हमारे लिए कौन बुरा है और कौन अच्छा, ये इस से तै होता है, कि हम कहां है, और हमारे सामने क्या है, हाया ना आप सभी कम से कम ये छोड़ दें आपको कभी खराब मौसम नहीं कहना चाहिए बारिश हो रही है, बर्व गिर रही है, गर्मी है पर मौसम बुरा नहीं है हलो आप मौसम को बुरा कहने वाले कौन है हलो ऐसे शब्दों का प्रयोग ना करें क्योंकि फिर आप दुनिया को टुकड़ों में बांटते चले जाएंगे एक ही बात पर अड़ना, यानि दुनिया को बांट देना अंत में एक दूसरे से लड़ मरना वज़ा ये है कि हमारा मन अड़ जाता है मन तरल होना चाहिए तभी वो बुद्धिमान होता है अगर ये एक बात पर अड़ जाए तो ये सक्त हो जाएगा एक सक्त पत्थर से आप लोगों को मार सकते हैं हलो, ये सिर का एक उप्योग है, है ना? उससे लोगों को मारना? या आप दिमाग का उप्योग करके अपने और धर्ती के दूसरे जीवों के लिए कुछ अच्छा कर सकते हैं ये नागरिक शास्त्र या पर्यावरन विज्ञान नहीं है ये आध्यात्मिक प्रक्रिया है आपको अपने सिर का उप्योग करके अपने और सभी के लिए कुछ अनूठा करना चाहिए या आप उससे दूसरों की नाग फोड़ सकते हैं आप सिर का दोनों तरह से इस्तिमाल कर सकते हैं है ना